सो हेलो बच्चों, अच्छा क्लिक कर लिया है तो रुक जाओ थोड़ी देर, देख लो। डिस्क्रिप्शन में ऐसे लिंक दे रखा है नोट्स का। नोट्स कैसे पढ़ना है वो मैं जल्दी से बता देता हूँ और डाउनलोड करके अपना पढ़ना। तो ये हमारा पहला चैप्टर है और इस चैप्टर में कुछ चीज़ें हैं। पहला Chemical Reaction and Equation दे रखा है चैप्टर, आपका पहला पेज नॉर्मल है। फिर दूसरे पेज में मैंने क्या कर रखा है, अच्छा उससे पहले इधर साइड में मैंने क्या दे रखा है, मार्जिन दे रखा है। यह हर पेज पे आपको दिखेगा, साइड में मार्जिन दे रखा है, तो आप प्रिंट करके निकाल लो और स्पायरल करवाना स्पायरल करवा लो, तो प्रिंट करके भी पढ़ सकते हो। तो स्टार्टिंग में मैंने फिजिकल चेंज नॉर्मल जो होता है, केमिकल चेंज वो बताया हुआ है, कुछ चीज़ें मैंने हाईलाइट कर दी हैं साइड में, और ये सारे नोट्स मैं पढ़ाऊँगा भी। अगर आप खुद पढ़ सकते हो तो पढ़ लेना। रिएक्टेंट क्या होता है सारी चीज़ मैंने इधर मेंशन कर रखी है, जी एल एस क्या होता है, ए क्यू क्या होता है, सब चीज़ बता रखी है। नोट्स आप खुद भी पढ़ सकते हो, ठीक है। तो एन सी ई आर टी को थोड़ा डिटेल में मैंने पढ़ाया हुआ है, इस नोट्स में बनाया हुआ है, और चीज़ें क्या कवर की है देखो, ये रहा N C E R T page number two activity one point three में कौन सी रिएक्शन है वो भी लिख दी है। मतलब जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ये N C E R T page number eleven में एक्टिविटी 1.10 में रिएक्शन नहीं दे रखी होती, पर इधर मैंने मैंने क्या किया है आपके लिए रिएक्शन भी लिख दिया है, ठीक है। पीपीटी क्या होता है, फिर येलो प्रेसिपिटेट लिखा हुआ है सारा चीज़, ये भी एक्टिविटी 1.2 की है। मतलब मोस्टली सारी एक्टिविटी कवर कर रखी है, केस बेस्ड स्टडी भी डाल दी है आपके लिए जो कि एक्टिविटी 1.1 है, ठीक है। और पेज नंबर देखो ब्लू बॉक्स में भी दे रखा है। आपकी बार क्वेश्चन मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है एक्टिविटी से ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, तो एक्टिविटी को थोड़ा ध्यान से पढ़ना। और मैंने भी ये नोट्स इसी सोच से बनाया कि एक्टिविटी सारी कवर हो जाए, ठीक है। तो ये एक्टिविटी इसमें भी कवर है, एक ब्लू बॉक्स में क्वेश्चन देखोगे सारी चीज़ दे रखी है, डाउनलोड कर लेना फिर देखना, ठीक है। ये नॉर्मल मैंने एक नॉर्मल समझाया हुआ है, ठीक है। ये हमारा नॉर्मल, फिर ये हमारा डिकम्पोजिशन रिएक्शन में फिर मिलेंगे हम लोग, तो इधर मैंने बता दिया है, भूलना नहीं है तुम्हें, साथ साथ याद करके रखना है। मैं पूरा चैप्टर एक साथ लेके चल रहा हूँ, ठीक है। इस पूरे नोट्स में मैंने इसमें बैलेंसिंग बहुत ज़्यादा नहीं करवाई है, बैलेंसिंग मतलब करवाई ही नहीं है बेसिकली। बैलेंसिंग मैंने ये नोट्स बेसिकली प्रिपेयर किए थे आपको पढ़ाने के लिए, पर अभी टाइम नहीं है तो आप इसे डाउनलोड करके खुद पढ़ लो। मैं वीडियोस डालना शुरू करूँगा, शायद से पहली वीडियो कल आ जाएगी या आज आ जाएगी। तो ये हमारा बैलेंसिंग मैं सिखा दूंगा, बैलेंसिंग के अलग वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो फिर टाइप ऑफ रिएक्शन क्या है, टाइप ऑफ रिएक्शन डाल दिए हैं, एग्जाम्पल्स बहुत सारे डाले हैं, एक्टिविटी भी साथ में डाली हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस भी हैं जो आप ट्राई कर सकते हो, आपके एन सी ई आर टी के ही हैं। फिर अगर जो हमारे एन सी ई आर टी में तुरंत हमारे डेफिनेशन नहीं मिलते हैं तो उसे मैंने एक अलग पेज में दे दिया है कि हाँ भाई हमारी एक्सोथर्मिक क्या होती है, उसकी भी बहुत सारी रिएक्शन दे दी है हमारे, ठीक है। एंडोथर्मिक क्या होती है उसकी भी अलग अलग रिएक्शन दे दी हैं बहुत सारी, ठीक है। डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होती है, कौन सी एक्टिविटी, सारी चीज़ डिटेल में कवर हुई है। जाके डाउनलोड करो और कोशिश करो जो इसमें पीडीएफ में है उसे पूरा पढ़ के जाने की कोशिश करना, ठीक है। क्योंकि बहुत छोटी छोटी चीज़ देखो, एक्टिविटी 1.5 से ऐसे क्वेश्चन दे दे रहे हो केस बेस्ड स्टडी में बना के, पैराग्राफ दे देगा आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा ऐसे कुछ। तो ये क्वेश्चन मैं करवाऊंगा धीरे धीरे, कोशिश करूँगा ख़त्म करने से पहले, एग्ज़ाम से पहले ख़त्म करने की, पर तुम्हें पढ़ना पड़ेगा। देखो इधर मैंने फेरस सल्फेट हमारा ग्रीन है, मतलब इधर ही हम लोग याद करके चलेंगे कि हमारा जो फेरिक ऑक्साइड बनता है वो ब्राउन बनता है, ब्लैक बनता है, फिर हमारा फेरस सल्फेट होता है वो ग्रीन होता है। सब चीज़ साथ साथ में लिखी हुई है। इस इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद तुम जब देखोगे ना तो समझ आएगा यार हाँ एनसीईआरटी को कुछ इस तरीके से हमें नोट्स बनाना चाहिए, ठीक है। तो ये बेसिकली नोट्स मैंने इसीलिए बनाए थे कि आपको समझ आए कि हर चैप्टर को किस तरीके से आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये हमारा देखो मैं एक्टिविटी अपने बुक में ये लिख लूँगा, ये छोटा छोटा हम लोग लिखते नहीं है बेसिकली। उधर क्या करेंगे हम लोग, ऐसे फ्यूम्स निकल रहे हैं बोल देंगे भाई ये नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के फ्यूम्स हैं, ये वाइट कलर का होता है, ये सब हमें खुद पेंसिल से लिखना पड़ेगा अगर खुद पढ़ रहे हो चैप्टर तब, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ईजी करने के लिए मैंने बनाया हुआ है और ये फर्स्ट चैप्टर और इलेक्ट्रिसिटी का भी बना दिया है, जाके देख लेना उसका भी, उसका थोड़ा ज़्यादा डिटेल में बनाया हुआ है और ये भी डिटेल में ही है, जाके डाउनलोड करो, देखो एक्टिविटी इधर क्या हो रहा है, कौन से क्वेश्चन है, सारे आंसर बताए हुए हैं, ठीक है। फिर ठीक है, ये इलेक्ट्रिसिटी नेगेटिविटी सीरीज़ है, किस तरीके से रिएक्शन होती है, हमारा वो आयरन कैसे रिप्लेस कर दे रहा है, कॉपर कैसे रिप्लेस कर रिप्लेस हो जा रहा है, सारी चीज़ मैं पढ़ाऊँगा ही, बताऊँगा और आप इसमें खुद भी जाके पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा कुछ है, नॉर्मल ग्रीन कलर चेंज हो जा रहा है, ब्लू कलर का था, उसका रीज़न दे रखा है। मतलब इसमें मैंने कोशिश की है एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चन कवर करने के, जो इंटेक्स क्वेश्चन है और जो बैक क्वेश्चन है उसमें कवर, मतलब ये पढ़ लोगे तो शायद से सारे क्वेश्चन हो जाने चाहिए आपसे। क्या डिफरेंसेस हैं वो भी मैंने कवर किया है। फिर ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन क्या होता है, रिडक्शन रिएक्शन क्या होता है, वो भी चीज़ कवर की है लास्ट में। रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है। फिर कुछ चीज़ें, कुछ क्वेश्चंस लिए हैं इंटेक्स वाले ही हैं, ये आपको देख के तुरंत पहचान जाओगे। कुछ अच्छे एग्जाम्पल्स जो बुक में नहीं दे रखे और दे रखे हैं तो मैंने एक जगह कंबाइन कर दिए हैं। फिर अफेक्ट क्या होता है कोरोजन और रेंसिडिटी आपने पढ़ा होगा। फिर ये बुक का क्वेश्चन है, मैंने बुक के लगभग सारे क्वेश्चन कवर कर रखे हैं, लिख भी दिया है, एनसीईआरटी का है और देख के आपको पता चल जाएगा। तो ये कुछ रहेंगे नोट्स, ठीक है। तो ये साइड में मार्जिन दे रखा है, प्रिंट करके पढ़ना चाहो प्रिंट करके पढ़ लेना, मर्जी आपकी है। और अगर नोट्स अच्छे लगेंगे तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना, ठीक है, कि उनको भी पढ़ लेंगे। लास्ट समय नोट है ये, मतलब लास्ट मिनट नोट है कि लास्ट में हम लोग बस अगर हमने चैप्टर नहीं पढ़ा है तो ये नोट्स रिवाइज करके जा सकते हैं, ये नोट्स से भी पढ़ सकते हैं। मैक्स टू मैक्स एक दिन लगेगा इस नोट्स को ख़त्म करने के लिए, इस चैप्टर के लिए, तो ठीक है। तो एक दिन में चैप्टर ख़त्म करना है तो नोट्स पढ़ लेना, और मैं पढ़ाऊंगा ही, वीडियो जिसे नहीं समझ आती वो वीडियो आके देख लेना, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो में मैं कोशिश करूँगा पहले दो पेज हमारे जो हैं टॉपिक मैं दिखा दूंगा, एनसीईआरटी को साथ में खोल के पढ़ाऊंगा मैं आपको, एनसीईआरटी भी साथ में चलेगी, नोट्स भी साथ में चलेगा। तो वीडियोज़ का जैसे इंतजार करना है वो इंतजार कर ले, या तो खुद से पढ़ना स्टार्ट कर दे, क्योंकि यूट्यूब में टीचरों का भरोसा नहीं होता भाई। तो मेरा भी भरोसा अभी मत करना, मैं तुम बोलो भैया वीडियो बनाएंगे तभी मैं पढ़ूंगा, ऐसा मत करना। नोट्स खोलना, पढ़ सकते हो तो पढ़ने लग जाना, और मेरी वीडियो आएगी तो उसे भी पढ़ लेना, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं, झूठा दिलासा मैं देता नहीं, चलो निकल दो। और शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ अगर अच्छा लग रहा हो तो। जाओ डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बाय।